नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली कुछ न्यूज आ रहा था कि Elon Musk के द्वारा 5000 Water Bears को space में भेजा जाएगा। यहां पर आप देख भी सकते हो, Elon Musk sending glowing baby squid and 5000 water bears to International Space Station. तो ध्यान रखिएगा कि जो Elon Musk है वो अपने पर्पस के लिए नहीं भेज रहे हैं, वो बेसिकली नासा के लिए, जो उनकी कंपनी है spacex जो है उसके माध्यम से नासा के लिए International Space Station पर करीब 128 स्क्विड्स को, मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में बेबी स्क्विड्स क्या है ये एग्जैक्टली, और 5000 Water Bears, बहुत ही छोटे-छोटे माइक्रो एनिमल्स होते हैं ये, वाटर एनिमल्स होते हैं। इसके बारे में मैं आपको डिटेल से बताने वाला हूं, काफी कुछ जानने को मिलेगा कि आखिरकार क्या कारण है जिसकी वजह से इनको भेजा जा रहा है। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में सारी जानकारी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। एग्जैक्टली हुआ क्या है, थर्ड ऑफ जून को, जी हां, अगले दो दिन के बाद NASA will send 128 glow in the dark baby squids. ठीक है, मैं इसको डिटेल दोनों के बारे में, ये टार्डिग्रेड्स भी हैं। टार्डिग्रेड्स बेसिकली Water Bears को ही कहा जाता है, जो पानी के अंदर बहुत ही छोटे-छोटे, it is like 1 mm, मतलब 1 एम एम से भी कम होते हैं इनका साइज जो है। तो 5000 इस तरह के Water Bears को और 128 जो बेबी स्क्विड्स हैं जो चमकते हैं डार्क में, उनको यहां पर International Space Station पर रिसर्च पर्पस के तौर पर भेजने की कोशिश की जाएगी। और ये भेजा जाएगा spacex का twenty second cargo resupply mission. तो अब क्या होने लगा है कि जो नासा है वो spacex की मदद लेता है जब भी उसको कोई सामान भेजना है, ट्रांसपोर्टेशन करना है, कुछ भी, अ, एस्ट्रोनॉट्स को भेजना है, तो यहां पर ये मिशन भेजा जाता है। तो ये ट्वेंटी सेकेंड मिशन होने वाला है spacex का, और ये पूरा एक्सपेरिमेंट का पार्ट है जहां पर ये देखने की कोशिश की जा रही है कि लंबे समय के जर्नी पर अगर सपोज कभी फ्यूचर में प्लानिंग होती है कि एस्ट्रोनॉट्स को, अ, अ, मार्स पर भेजा जाएगा तो काफी लंबा समय लग जाएगा, तो उस समय में किस तरह से हम एस्ट्रोनॉट्स को प्रोटेक्ट कर सकते हैं वो ये रिसर्च काफी हद तक मदद कर सकता है। तो पहला क्वेश्चन यहां पर यह आता है कि ये जो International Space Station है इस पर ही क्यों भेजा, भेजा जा रहा है। तो आपको यह समझना है कि ये जो हम जब आईएसएस की बात करते हैं तो ये बहुत ही लार्ज स्पेस क्राफ्ट है, लो अर्थ ऑर्बिट पर रहता है, मतलब मुश्किल से चार सौ, अ, साढ़े चार सौ के आसपास, अ, हाइट पर जो है पृथ्वी से ये आपका ऑर्बिट करता रहता है। ये एक तरह का लेबोरेटरी आप कह सकते हो, लैब कह सकते हो, जो space में रहता है। और एस्ट्रोनॉट्स को काफी लंबे समय तक, अ, कुछ हफ्ते या फिर कुछ महीने अगर रुकना है उनको, तो वहां पर रुककर जो माइक्रोग्रेविटी से रिलेटेड एक्सपेरिमेंट्स हैं वो कर सकते हैं। और ये 1998 से चलता रहा है, 5 कंट्रीज इसके अंदर शामिल हैं। नासा हो गया यूएस का, फिर रशिया भी है, रशिया ने अनाउंस किया था, आपको याद होगा कि 2025 के बाद से वो यहां से विड्रॉ कर जाएगा और वो खुद का अपना Space Station बना रहा है। इसके अलावा जापान हो गया, उसकी जो space एजेंसी है जैक्सा, यूरोप का हो गया और कनाडा। तो 5 देशों ने मिलकर इसको एक तरह से चलाया है पिछले 20 वर्षों में। और पिछले 20 वर्षों में अगर आप देखोगे तो बड़े पैमाने पर साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन किए गए हैं, कई सारे ब्रेक थ्रूज हमें देखने को मिला है। और टोटल आप देख सकते हो कि 3000 रिसर्च एंड एजुकेशनल इन्वेस्टिगेशन किया गया है फ्रॉम 108 कंट्रीज, 108 देशों के द्वारा जो है इसके अंदर शामिल हुए हैं। और यहाँ पर अलग-अलग डिसिप्लिन्स हो गए, जैसे कि बायोलॉजी हो गया, ह्यूमन फिजियोलॉजी हो गया, फिजिकल मटेरियल, space science हो गया, सभी के ऊपर यहाँ पर पूरा एक्सपेरिमेंट्स किया गया है। तो यहाँ पर अगर हमें आगे चलकर पता लगाना है कि लॉन्ग टर्म पर एस्ट्रोनॉट्स के ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा, तो space पर ही जाकर हम जो है अच्छे से एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। और इसी के लिए ये जो सी एनिमल्स हैं, जो दो मैंने आपसे बात किया, इसको भेजा जा रहा है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर जो Water Bears हैं ये एग्जैक्टली क्या हैं। Water Bears जैसा कि आप देख सकते हो बहुत ही टाइनी होते हैं, मतलब 0.5 mm, मतलब मैक्सिमम 1 mm तक बताया जाता है, लेकिन ज्यादातर 0.5 mm के आसपास हो सकते हैं। इनका जो स्ट्रक्चर है आपको इस तरह से देखने को मिला होगा और राइट साइड में ये बेसिकली इस तरह का रिप्रेजेंट किया गया है डायग्राम के थ्रू। तो इनको कहा जाता है बेसिकली टार्डिग्रेड्स, ठीक है। टार्डिग्रेड्स होते हैं 8 लेग्ड सेगमेंटेड माइक्रो एनिमल्स। तो आप देख भी पाओगे इस तरह का 8 लेग्स जो है यहाँ पर, अ, पेयर्स ऑफ 8 लेग्स बेसिकली आपको देखने को मिलेगा। और पहली बार इसका जो नाम है ना लिटिल Water Bears दिया गया था जर्मन जियोलॉजिस्ट के द्वारा इन द ईयर 1773। और सबसे खास बात मैं आपको बताता हूं, ये जो Water Bears है ना, ये पृथ्वी पर कहीं पर भी पाए जाते हैं, पाए जा सकते हैं, कहीं पर भी। मैं जब कहता हूं कहीं पर भी, मतलब वॉल्केनो, मड वॉल्केनो से लेकर डीप सी, मतलब 8000 10000 जितना डीप भी वहां पर भी ये पाए जा सकते हैं। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट से लेकर अंटार्कटिका तक कहीं पर भी ये पाए जा सकते हैं। मतलब कि इनके अंदर इतना ज्यादा रिजिलियंट होता है, सिस्टम इतना स्ट्रांग है इनका कि कहीं पर भी सर्वाइव कर जाते हैं, इनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। और इसी की वजह से ये जो टार्डिग्रेड्स हैं वो काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं रिसर्च पर्पस के तौर पर। तो बेसिकली जब इनको space में भेजा जाएगा International Space Station पर, वहां पर पता लगाने की कोशिश की जाएगी कि इनका रिएक्शन space में कैसे रहता है, मतलब कि इनके पास ऐसा क्या बिहेवियर है जिसकी वजह से ये इतने ज्यादा रिजिलियंट हैं। तो space में अपने आप को किस तरह से ढाल लेते हैं, इनमें चेंजेस क्या आते हैं, उनके बारे में स्टडी किया जाएगा और उसमें से क्या हम एस्ट्रोनॉट्स के लिए मदद ले सकते हैं। जब हमारे एस्ट्रोनॉट्स भी जाएंगे space पर तो किस तरह से हम उनको सुरक्षित रख सकते हैं, वो ये वाला जो एक्सपेरिमेंट है काफी हद तक मदद कर सकता है। तो ये तो हमने वा-, बात कर ली Water Bears के बारे में। एक और यहां पर टाइनी एनिमल है, ये 3 mm लॉन्ग, ये भी कोई बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, जस्ट 3 mm लॉन्ग, मतलब आप कह सकते हो जो थंबनेल होता है ना आपका, थंब, थंब होता है, सॉरी नेल नहीं थंब होता है जो, उसके जितना बड़ा ही ये आपको देखने को मिलेगा। इसको कहा जा रहा है बॉबटेल स्क्विड। स्क्विड अगर आपने सुना होगा ध्यान से तो ये बिलोंग करता है सेफलोपॉड से। सेफलोपॉड्स बेसिकली इस कैटेगरी में आपने ऑक्टोपस सुना है ना, तो वो भी इसी कैटेगरी में आता है। तो कुछ इसी प्रकार का आपको ये टाइनी छोटा सा जानवर मिलेगा जो कि वाटर में पाया जाता है, इसका भी अलग स्ट्रक्चर है। एलोंगेटेड बॉडीज मिलेंगे, लार्ज आईज, आप देख सकते हो एलोंगेटेड टाइप का स्ट्रक्चर होता है। आईज, आंखें जो है थोड़ी बड़ी होती हैं और एट आर्म्स होते हैं। जी हाँ, इस तरह आप देख सकते हो ऑक्टोपस के जिस तरह से एट आर्म्स होते हैं, जब ये फैलाते हैं तो इस तरह से एट आर्म्स आपको देखने को मिलेगा। और ये भी बहुत ही सॉफ्ट बॉडीड होता है इनका, और जो स्केल्टन है ना बहुत ही पतला सा छोटा सा अंदर इंटरनल स्केल्टन होता है। और ये बेसिकली ज्यादातर आपको जो coastal water, shallow coastal water, बहुत ज्यादा डीप नहीं, लेकिन जो शैलो वाटर्स होते हैं, पैसिफिक ओशन हो गया और कुछ पार्ट्स ऑफ इंडियन ओशन में आपको देखने को ये मिलेंगे। तो यहां पर क्या हो रहा है कि एक एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है जिसका नाम है UMAMI, ठीक है। अब इसको यूमामी बोलो जैसे भी बोलो, इसका फुल फॉर्म होगा understanding of microgravity on animal microbe inter interactions. तो इसके तहत यहां पर ये बेसिकली क्या किया जाएगा, स्क्विड को जो है, ये जो स्क्विड मैंने आपको दिखाया, इनका माइक्रोब्स के साथ क्या रिएक्शन होता है। देखो माइक्रोब्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, हम जैसे हमारे ह्यूमन हेल्थ के लिए माइक्रोब्स बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। तो हमारे हमारे डेवलपमेंट के लिए हर एक चीज में माइक्रोब्स का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहता है। तो अब क्या किया जाएगा, ये जो ये जो स्क्विड्स हैं इनका रिलेशन कैसा होता है माइक्रोब्स के साथ, उसके बारे में स्टडी करने की कोशिश की जाएगी। मतलब उससे जो हमें पता लगेगा कि space में किस तरह से रिएक्ट करते हैं, क्योंकि अगर माइक्रोब्स में थोड़ा बहुत भी हल्का फुल्का चेंज आ गया तो किसी ना किसी दूसरे प्रकार की डिजीज सामने निकल सकती है। तो ऐसा ना हो तो यहां पर space में क्या होगा, जो माइक्रोब्स होते हैं वो अलग तरह से रिएक्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए यहां पर जरूरी हो जाता है कि पहले से ही हम इसके बारे में स्टडी करें और जब लॉन्ग जर्नी पर जाएगा कोई भी एस्ट्रोनॉट तो यहां पर उसको सुरक्षित हम महसूस करा सकेंगे। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि यहां पर माइक्रोब्स और स्क्विड के जो रिलेशन है उसको देखने की कोशिश की जाएगी कि किस तरह से रिएक्ट करता है, क्योंकि माइक्रोब्स जो हो गया वो आपका डाइजेशन से लेकर जो हार्मफुल केमिकल्स होते हैं उसको डिटॉक्सिफाई करता है, बहुत ज्यादा हेल्प करता है ये। तो इसका लैक ऑफ ग्रेविटी में किस तरह का रिएक्शन है, कहीं माइक्रोब्स उल्टा तो वर्क नहीं कर रहे हैं, ये इसके बारे में स्टडी किया जाएगा। तो कंक्लूजन में फाइनली दोस्तों हम कह सकते हैं कि जो नासा के द्वारा ये स्टडी किया जा रहा है it may lead to important breakthroughs, जिसकी वजह से जो लॉन्ग टर्म में जो बेनिफिट्स हैं वो हमें आगे आने वाले समय में देखने को मिल सकते हैं। तो ये पूरा वीडियो था जहां पर दोस्तों हमने बात किया कि Water Bears और जो स्क्विड्स हैं उनको space में भेजने की कोशिश की जा रही है। तो जाने से पहले मैं आपके लिए एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर आया हूं। अभी मैंने हमने माइक्रोब्स और अलग-अलग चीजों के बारे में बात किया, क्या आप मुझे बता सकते हो कि which of the following is used as underlying substance for alcohol fermentation. तो जो अल्कोहल फर्मेंटेशन होता है उसमें किस चीज का बेसिकली यूज किया जाता है? चार यहां पर आपको बताना है कौन सा आंसर करेक्ट होगा। इसका जो सही उत्तर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही। अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं और मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आपको पीडीएफ चाहिए, बाकी सोशल मीडियाज पर जुड़ना चाहते हैं तो यहाँ पर से आप ले सकते हो। और इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं आप मुझसे या फिर यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जाने से पहले मैं आपके लिए आशा करता हूं कि ये आपको पसंद आया होगा वीडियो। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.